हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Knowledge sky पर। मैं हूं आपका दोस्त अंबर तिवारी <clears throat> और ये रात साढ़े आठ बजे वाली क्लास है जो कि आप सभी को लाइव मिल रही है दोस्तों। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक Knowledge sky को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें जिसकी लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। साथ ही आप ये देख भी सकते हैं, यहाँ से आप Knowledge sky को जो है ज्वाइन कर सकते हैं इस लिंक के साथ। तो दोस्तों Knowledge sky पर हम आपको क्या प्रोवाइड करा रहे हैं, देखिए ज़रा। Knowledge sky पर आपको free video lectures, free PDFs और फ्री टेस्ट सीरीज़ जो है वो उपलब्ध कराई जा रही है। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें ताकि आप इन सभी फ्री स्टफ्स का जो है स्टडी मटेरियल का जो है बेनिफिट ले सकें। तो दोस्तों आज की क्लास में हम बेसिकली इकोनॉमिक्स के कुछ क्वेश्चन जो हैं उनका रिवीजन करने वाले हैं। इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है कि what type of unemployment is found in India. Bharat में किस तरह की बेरोजगारी जो है वो पाई जाती है। पहला है स्ट्रक्चरल unemployment मतलब संरचनात्मक बेरोजगारी। दूसरा है सीजनल unemployment मतलब मौसमी बेरोजगारी। सी है डिस्गाइज्ड unemployment मतलब भटकाव बेरोजगारी। या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से सभी, ऑल ऑफ द अबव। तो किस तरह की जो बेरोजगारी है, किस तरह की unemployment जो है वो भारत में पाई जाती है। तो आइए बिना टाइम को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं हम इसका आंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर डी मतलब ऊपर के सभी। जी हाँ दोस्तों, ये सभी तरह की बेरोजगारी जो है वो भारत में पाई जाती है, चाहे वो स्ट्रक्चरल हो, चाहे वो सीजनल हो, चाहे वो डिस्गाइज्ड हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे एक स्क्रीन पर ये रहा, if a person is ready to work at the prevailing wage rate in the market but he is unable to find the work, then what type of unemployment would it be called? यदि कोई व्यक्ति बाजार में प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने के लिए तैयार है लेकिन फिर भी उसे काम नहीं मिल रहा है, तो इस प्रकार की बेरोजगारी को कौन सी बेरोजगारी आप कहेंगे? ठीक है, तो वॉलेंट्री unemployment मतलब स्वैच्छिक बेरोजगारी, इनवॉलेंट्री unemployment मतलब अनैच्छिक बेरोजगारी, सीजनल unemployment मतलब मौसमी बेरोजगारी, या फिर नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए अब जरा इन टर्म्स को हम समझते हैं। स्वैच्छिक बेरोजगारी क्या होता है? वॉलेंट्री unemployment, स्वैच्छिक बेरोजगारी क्या होता है? जब व्यक्ति अपनी इच्छा से बेरोजगार रहे, अपनी विल के साथ अनएम्प्लॉयड रहे, तो उसे वॉलेंट्री एम्प्लॉयमेंट या फिर स्वैच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। मतलब जब आपके पास काम है फिर भी आप स्वैच्छिक बेरोजगार, स्वैच्छिक रूप से बेरोजगार रहते हैं तो उसे स्वैच्छिक बेरोजगारी या वॉलेंट्री unemployment कहते हैं। इनवॉलेंट्री unemployment या अनैच्छिक बेरोजगारी क्या होता है?
कि जब आप काम तो करना चाहते हैं लेकिन आपको काम नहीं मिल रहा है तो वो इनवॉलेंट्री या अनैच्छिक बेरोजगारी होता है। सीजनल unemployment मतलब जब आप किसी एक सीज़न में रोज़गार में रहें और अगले सीज़न में बेरोज़गार रहें या किसी एक निश्चित सीज़न में ही आपके पास रोज़गार रहे, तो इस तरह की चीज़ें आपकी सीजनल unemployment में आएंगी। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि यदि एक इंसान जो है वो काम करने के लिए तैयार है फिर भी उसे काम नहीं मिल रहा है, मतलब वो काम तो करना चाह रहा है लेकिन उसे काम नहीं मिल रहा है, मतलब अनैच्छिक बेरोजगारी है ये, उसकी इच्छा के विरुद्ध उसको बेरोजगारी मिल रही है, तो अनैच्छिक बेरोजगारी का उदाहरण है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, in which type of unemployment do the marginal productivity of the worker is zero. किस प्रकार की बेरोजगारी में श्रमिकों की सीमांत उत्पादकता जो है वो शून्य होती है? ऑप्शन है डिस्गाइज्ड unemployment मतलब प्रच्छन्न बेरोजगारी, इनवॉलेंट्री unemployment मतलब अनैच्छिक बेरोजगारी, सीजनल unemployment मतलब मौसमी बेरोजगारी, या फिर डी स्ट्रक्चरल unemployment मतलब संरचनात्मक बेरोजगारी। तो अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सत्य है। In which type of unemployment do the marginal productivity of the worker is zero. किस तरह की बेरोजगारी में श्रमिकों की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है? सभी बच्चों से बोलूँगा कि वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दो, और यदि आपको ऑडियो और वीडियो बिल्कुल क्लियर दे रहा है, सुनाई दे रहा है, तो एक बार मुझे ओके लिखकर लाइव चैट के थ्रू नोटिफाई करें। ठीक है दोस्तों, और बड़े ध्यान से दीजिएगा, ये चैप्टर ऑलरेडी आप सभी को पढ़ा चुके हैं, हम इकोनॉमी फिर से शुरू करने वाले हैं, उस कॉन्टेक्स्ट को लेते हुए हमने ये रिवीजन क्लास ली हुई अब तक जो पढ़ चुके हैं उस चीज़ की। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है option number A, that is प्रच्छन्न बेरोजगारी, डिस्गाइज्ड unemployment. जी हाँ दोस्तों, प्रच्छन्न बेरोजगारी या डिस्गाइज्ड unemployment वो स्थिति है जब व्यक्ति की या वर्कर की प्रोडक्टिविटी ज़ीरो हो जाती है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा, which type of unemployment is found in developed countries. विकसित देशों में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? इनवॉलेंट्री बेरोजगारी, विकसित देशों में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? इनवॉलेंट्री unemployment मतलब अनैच्छिक बेरोजगारी, वॉलेंट्री unemployment मतलब स्वैच्छिक बेरोजगारी, स्ट्रक्चरल unemployment मतलब संरचनात्मक बेरोजगारी, या फिर डिस्गाइज्ड unemployment मतलब प्रच्छन्न बेरोजगारी। किस तरह की बेरोजगारी जो है वो पाई जाती है? देखिए, भारत या विकासशील देशों की जब हम बात करें तो उन देशों में रोजगार की कमी है, मतलब लोग काम करना चाहते हैं लेकिन उनके पास काम नहीं है, ये कहलाती है अनैच्छिक बेरोजगारी, मतलब वॉलेंट un involuntary retirement, involuntary unemployment या फिर अनैच्छिक बेरोजगारी। लेकिन विकसित देशों में क्या होता है कि सभी के पास रोज़गार उपलब्ध रहता है, लेकिन लोग उन रोज़गार को करना नहीं चाहते। उसके कई सारे कारण हो सकते हैं, जिनमें से एक ये होता है कि मान लीजिए वो चाहते हैं कि उनको एक हज़ार रुपये प्रतिदिन की मजदूरी मिले, लेकिन उनको सिर्फ छः सौ रुपये प्रतिदिन की मजदूरी मिल रही है, तो वो क्या करते हैं, काम करना पसंद नहीं करते और बेरोज़गार रहते हैं घर पर। तो उस स्थिति में जब आपके पास काम तो है करने के लिए और आपको पैसे भी मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप काम नहीं करते किन्हीं भी कारणों से, तो उसे स्वैच्छिक बेरोजगारी कहा जाता है। और जितनी भी डेवलप्ड कंट्रीज़ होती हैं, विकसित देश होते हैं, उन सभी देशों में स्वैच्छिक बेरोजगारी पाई जाती है। वॉलेंट्री एम्प्लॉयमेंट जो है, unemployment जो है वो पाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर बी होगा। यहाँ पर मैंने एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है कि voluntary unemployment is when when the work to the people in the developed countries easily available but they are not ready to work on the prevailing wage rate, so they are voluntary unemployed. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे एक स्क्रीन पर ये रहा, if new computers are being installed in a company and some employees are fired from the job due to lack of computer knowledge, then what kind of unemployment will it be called? यदि किसी कंपनी में नए कंप्यूटर लगाए जाते हैं और नए कंप्यूटरों के आने से कुछ कर्मचारियों को कंप्यूटर की जानकारी ना होने के कारण उनकी नौकरी से निकाल दिया जाता है, तो वो बेरोजगार हो जाएंगे। तो इस तरह की बेरोजगारी क्या कहलाएगी? समझ में आ रहा है आप सभी को कि यदि कंपनी में कंप्यूटर आए और कई कर्मचारी ऐसे थे जिन्हें कंप्यूटर का नॉलेज नहीं था, तो उन्हें जो है वो जॉब से निकाल दिया गया, तो अब वो बेरोज़गार हो गए। तो ये जो बेरोज़गारी है ये किस तरह की बेरोज़गारी कहलाएगी? Disguised unemployment, structural unemployment, hidden unemployment या फिर फ्रिक्शनल unemployment. इसे प्रच्छन्न बेरोजगारी कहेंगे आप, संरचनात्मक बेरोजगारी कहेंगे, छिपी हुई बेरोजगारी कहेंगे या घर्षण बेरोजगारी कहेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो option number D, it is known as frictional unemployment, घर्षण बेरोजगारी। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी दिया था कि frictional unemployment, such unemployed people can work again by learning computer but till the time they learn computer will be called unemployed. तो इस स्थिति में क्या होता है, देखिए फ्रिक्शनल unemployment में क्या होता है कि इसमें आपको कुछ समय के लिए तो अनएम्प्लॉयड रहना पड़ता है, लेकिन वापस से आपके पास एम्प्लॉयमेंट आ जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपसे स्क्रीन पर ये रहा कि which type of unemployment is found in the agriculture sector of India. Bharat के कृषि क्षेत्र में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? Disguised unemployment, voluntary unemployment, frictional unemployment या फिर नन ऑफ दी अबव। प्रच्छन्न बेरोजगारी, स्वैच्छिक बेरोजगारी, घर्षण बेरोजगारी या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। इसमें से कौन सी तरह की unemployment या बेरोजगारी जो है वो पाई जाएगी?
सभी लोग मुझे बताएंगे इसका आंसर फास्ट। चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो option number A, disguised unemployment जो है वो भारत के कृषि सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में पाई जाती है। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन आपसे एक स्क्रीन पर ये रहा है कि cyclic and frictional unemployment are found in, चक्रीय और घर्षण बेरोजगारी जो है वो कहाँ पाए जाते हैं? Less developed and developing countries दोनों में, मतलब कम विकसित और विकासशील देशों में, डेवलपिंग कंट्रीज़ में मतलब विकासशील देशों में, ऑप्शन सी से इज डेवलप्ड कंट्रीज़ में मतलब विकसित देशों में, या फिर ऑप्शन डी से इज लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ में मतलब कम विकसित देशों में। तो ये कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, जो ऑप्शन नंबर सी है ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who developed the concept of disguised unemployment? Disguised unemployment का कंसेप्ट किसने दिया था? किसानों के प्रच्छन्न बेरोजगारी की अवधारणा जो है वो किसके द्वारा दी गई थी? जॉन नीज के द्वारा, ऑप्शन बी अमर्त्य सेन के द्वारा, ऑप्शन डी जॉन रॉबिन्सन के द्वारा, या फिर option number D Alfred Marshall के द्वारा। तो who developed the concept of disguised unemployment? Disguised unemployment का कंसेप्ट किसने डेवलप किया था? सभी बच्चे इसका आंसर देंगे फास्ट एवरीवन, बी क्विक। और दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो Knowledge sky के completely free of cost courses का फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए I guess sufficient cost time था इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हम देखते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो option number C John Robinson. तो who developed the concept of disguised unemployment, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? जॉन रॉबिन्सन। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे स्क्रीन पर ये रहा, what is the right formula to know the unemployment rate? Unemployment rate पता करने के लिए सही फॉर्मूला कौन सा है? Option A says total number of unemployed divided by labour force into hundred. Option B says total labour force in divided by total number of unemployed into hundred. Option C total number of unemployed divided by total labour force into thousand, या फिर option number D total labour force divided by total number of unemployed into thousand. अब ये चार ऑप्शन है आपसे एक पास। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा एलिमिनेशन मेथड यूज़ करनी पड़ेगी। मतलब एलिमिनेशन मेथड हमेशा आपको आपके आंसर के बहुत पास ले जाती है। ज़रूरी नहीं है कि कुछ क्वेश्चन आपको क्लियर पता ही होंगे, कुछ क्वेश्चन ज़रूर ऐसे होंगे जिनका आंसर आपको पता नहीं होगा, स्टिल आपको ज़रूर कर सकते हैं उनके साथ। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कभी भी प्रतिशत निकालने में, रेट निकालने में एक हज़ार का उपयोग नहीं होता, मतलब ऑप्शन बी और ऑप्शन सी और डी तो कभी नहीं हो सकते। अब बचा आपके पास या तो ऑप्शन नंबर ए या फिर ऑप्शन नंबर बी। अब इसमें से देखना है कौन सा सही है।
देखिए, आप unemployment रेट निकाल रहे हैं तो unemployment लोगों की रेट निकाल रहे हैं तो जिस भी चीज़ का आप रेट निकालते हैं उसको ऊपर रखते हैं और बेस क्या होता है, टोटल। तो टोटल नंबर ऑफ unemployed जो होंगे वो ऊपर होंगे और उसके अपॉन में टोटल लेबर फोर्स होगा चाहिए, मतलब ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। तो सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए ही है। आगे बढ़ते हैं अगला question, who are counted in the labour force of the country. एक देश की लेबर फोर्स जो है वो किस, कहाँ से कहाँ तक काउंट होती है? अठारह साल से साठ साल के एज ग्रुप की पॉपुलेशन, ऑप्शन बी कहता है कि पंद्रह साल से पैंसठ की पॉपुलेशन, ऑप्शन सी कहता है कि अठारह से पैंसठ की पॉपुलेशन, या फिर ऑप्शन डी बोलता है इक्कीस से लेके बासठ की पॉपुलेशन। तो कौन सी पॉपुलेशन जो है वो आपकी लेबर फोर्स कहलाती है एक देश में? सभी बच्चों के पास ट्वेंटी सेकेंड है इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए, फिर हम इसका सही आंसर जो है वो डिस्कस करेंगे आप सभी के साथ। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों आप सही की स्क्रीन पर ये रहा, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि पंद्रह से लेकर पैंसठ आयु वर्ग के लोग जो है वो लेबर फोर्स कहलाते हैं। अब आप समझिए, भारत में चौदह साल तक की उम्र तक के बच्चों के लिए जो है वो कंपलसरी एजुकेशन है, जो कि उनका एक फंडामेंटल राइट है। मतलब चौदह साल तक की उम्र तक के बच्चों को तो सिर्फ पढ़ाया जाना चाहिए, उनसे कोई काम नहीं लिया जा सकता। अब बच्चा जब जैसे पंद्रह साल का होता है तो अब पंद्रह साल से वो काम करने लायक हो जाता है, लेकिन पंद्रह, पंद्रह से लेकर अठारह तक वो अपनी चाइल्डहुड एज में रहता है, इसलिए वो लाइट वर्क।
మనసా.